क्या आप जानते हैं कि इसी अक्टूबर से हेल्थ इंश्योरेंस के कई नियम बदले गए हैं? इंश्योरेंस रेगुलेटर ने इन नियम को इसलिए बदला है ताकि इंश्योरेंस खरीदना किसी भी आम कंज्यूमर के लिए आसान हो, पॉलिसी जो है उसमें इजी शब्दों का इस्तेमाल हो ताकि वो लोग समझ सकें, और साथ ही में हेल्थ पॉलिसी हो ट्रांसपेरेंट। क्योंकि सबसे बड़ी समस्या ये है कि हम सब जानते हैं कि हेल्थ इंश्योरेंस ज़रूरी है, लेकिन भरोसा नहीं है कि कंपनियां किस तरह के घुमावदार रूल्स बनाती हैं। तो इन घुमावदार रूल्स को IRDAI कह रही है कि सीधा बनाओ ताकि लोगों को समझ में आए और ज़्यादा लोग इसे खरीद सकें। मैं हूं Priyanka Sambhav और आज इंश्योरेंस से जुड़ी काम की बात मैं लेकर आई हूं। आप आ, मेरे इस तरह के वीडियोस देख सकते हैं मेरे यूट्यूब चैनल www.youtube.com/priyankasambhav, और अगर आप मेरा वीडियो देखते हैं सत्य हिंदी डॉट कॉम के यूट्यूब चैनल पर तो सत्य हिंदी के यूट्यूब चैनल को भी आप सब्सक्राइब जरूर करें ताकि इस तरह के वीडियोस आपसे मिस ना हो। अब मैं आपको बताती हूं कि नियमों में किस तरह का बदलाव किया है रेगुलेटर ने, और अक्टूबर के बाद जितने भी हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसीज अपनी पॉलिसीज को लॉन्च करेंगे उन्हें इन नए नियम को ही फॉलो करना है। इनफैक्ट जो पुरानी पॉलिसी है उन्हें भी मॉडिफाई करने के लिए कहा गया है। तो जब नए नियम लागू होंगे तो हो सकता है कि आपका premium जो है वो थोड़ा सा बढ़ जाए। 5 से 20% का इजाफा आपके premium में हो सकता है, इसके लिए तैयार रहिए। लेकिन साथ ही में वादा ये है कि आप तक सारी बात पहुंचाई जाएगी बहुत ही ट्रांसपेरेंट तरीके से। तो रूल नंबर 1 ये है कि पॉलिसी की भाषा सरल हो, ट्रांसपेरेंट हो, उसमें आ, कोई बात छुपाई नहीं जाए, तथ्यों पर आधारित हो और अक्रॉस द बोर्ड यानी सारी कंपनियों में जो टेक्निकल भाषा होते हैं उनको एक ही तरह से सिंपली लिखा जाए ताकि खरीदने वाले को उसे पढ़कर समझ में आ जाए। घुमावदार भाषा में आप उलझे नहीं, घुमावदार रूल्स में आप उलझे नहीं। Exclusion, sub limit, free look period, इन सब का एक स्टैंडर्डाइज्ड लैंग्वेज में प्रेजेंटेशन होना चाहिए पॉलिसी में, क्योंकि क्या होगा ताकि लोग इसे समझ सके। अभी क्या होता है कि कंपनी ए आपको एक बात कह रही है, उसी बात को कंपनी बी भी कह रही होगी लेकिन दूसरे तरीके से कह रही होगी, क्योंकि फाइनली आपको क्या देखना है कि आपको कवरेज कितनी मिल रही है, कौन सी बीमारियां जो cover होंगी, कौन से खर्चे जो cover होंगे, इन सब को अब सभी एक स्टैंडर्डाइज्ड भाषा में लिखेंगे और यही स्टैंडर्डाइज्ड करने का की कोशिश कर रहा है IRDAI आपके लिए। दूसरी बात जो बदली है वो ये कि अब क्लेम लेने के लिए एक टाइम लिमिट फिक्स कर दी गई है। 30 दिनों के अंदर आप जब अपने सब पेपर सबमिट कर देंगे तो कंपनियों को 30 दिन के अंदर इस क्लेम को सेटल करना है, रिजेक्ट करना है तो रिजेक्ट कीजिए, सेटल करना तो सिलेक्ट कीजिए, लेकिन 30 दिन में आपको अपना फाइनल डिसीजन पॉलिसी होल्डर को बताना होगा। ये नहीं कि पॉलिसी होल्डर लटका हुआ है, आप अपना taking your own sweet time के लहजे में काम किए जा रहे हैं और उस पॉलिसी होल्डर को पता नहीं कब मिलेगा, मिलेगा भी या नहीं मिलेगा। जो भी डिसीजन है 30 दिन में कंपनी को देना है और अगर 30 दिन में क्लेम पर डिसीजन नहीं लिया जाता है तो उन्हें जो भी बैंक का रेट चल रहा होगा उससे दो परसेंट ज़्यादा का इंटरेस्ट देना होगा, यानी कंपनियों पर एक पीनल इंटरेस्ट लगेगा अगर 30 दिन में मामला सेटल नहीं होता है तो। और अब आते हैं तीसरे नियम पर, जो है काफ़ी काम की बात, क्योंकि इंश्योरेंस रेगुलेटर कह रहा है कि अगर एक पॉलिसी होल्डर आठ साल तक लगातार अपना premium देता आया है तो नौवें साल से उसके पास ये प्रिविलेज रहेगा कि इंश्योरेंस कंपनियां उसे क्लेम देने से मना नहीं कर पाएंगी, उसका क्लेम रिजेक्ट नहीं कर पाएंगी अनलेस कोई फ्रॉड साबित हो जाए। अगर फ्रॉड कुछ नहीं हो रहा है तो नौवें साल के बाद से कंपनियां किसी भी पॉलिसी होल्डर को मना नहीं कर पाएंगी। ये सात साल को IRDA एक मॉरेटोरियम पीरियड कह रहा है और आठ साल तक अगर पॉलिसी होल्डर उस पॉलिसी के साथ टिका रहता है, premium समय पर अदा करता रहता है, समय पर नहीं अगर ग्रेस पीरियड में भी अदा किया है तब भी माना जाएगा, तो फिर इंश्योरेंस कंपनियां उसे मना नहीं कर सकती हैं, उनका क्लेम रिजेक्ट नहीं कर सकती हैं। चौथा नियम जो बदल रहा है वो ये कि अब तक क्या होता था कि आप हेल्थ इंश्योरेंस का premium साल में एक बार देते थे, लेकिन अब अगर कंपनियां चाहें तो अपने पॉलिसी होल्डर को ये प्लान दे सकती हैं कि वो अपने premium को इंस्टॉलमेंट्स में दें, यानी चाहे तो मंथली दें, हाफ ईयरली दें या क्वार्टरली दें। ये कंपनियों पर निर्भर करेगा कि वो किस तरह से प्लान रोल आउट करती हैं, लेकिन इंस्टॉलमेंट में premium लेने को अब अलाउ कर रही है IRDAI. कोविड के दौरान इसकी शुरुआत हुई थी और अब उन्होंने कहा कि अगर कंपनियां चाहें तो इस तरह के रूल बना सकती हैं कि इंस्टॉलमेंट में premium वसूला जाए। और क्योंकि मैं कोविड की बात कर रही थी तो पांचवा नियम भी कोविड में ही इसकी शुरुआत हम देख रहे हैं, और वो ये कि अब IRDA कह रही है कि कंपनियां जो हैं टेलीमेडिसिन को भी इंक्लूड करें। टेलीमेडिसिन यानी जब आप फ़ोन या फिर ऑनलाइन डॉक्टर से कंसल्टेशन करेंगे तो उस खर्चे को भी कंसिडर किया जाएगा। तो अब इंश्योरेंस कंपनी का प्रोडक्ट देखिए, देखिए कौन सी कंपनी है जो आपको टेलीमेडिसिन ऑफर कर रही है, उन्हें अब ये करना होगा और आप उस तरह से चुन सकते हैं। क्योंकि कोविड ने हमें ये तो सिखा दिया कि अब घर से बाहर कम निकलना है और कई काम जो है हम ऑनलाइन निपटा सकते हैं, तो टेलीमेडिसिन को बढ़ावा देने के लिए और ताकि घर में ही बैठे हुए लोग डॉक्टर से बातचीत कर सके, तो उसे भी अब cover करना होगा इंश्योरेंस कंपनियों को। छठा नियम जो बदला है वो ये है कि अब ज़्यादा बीमारियों को cover करने के लिए इंश्योरेंस रेगुलेटर ने कहा है, जिसके तहत मेंटल हेल्थ, स्ट्रेस, इस तरह की बीमारियों को भी अब कवरेज मिलेगी। मेंटल हेल्थ के अलावा कुछ नई तरह की बीमारियों को भी cover करने के लिए इंश्योरेंस रेगुलेटर ने कहा है, जिसमें कि एज रिलेटेड इश्यूज शामिल होंगे, साथ ही में मेनोपॉज रिलेटेड इश्यूज भी शामिल होंगे और कुछ नए जो सर्जरीज हो रही हैं नई तरह की, ये भी अब cover होंगी। कुछ प्रोसीजर जो पहले शामिल नहीं थे वो भी अब हेल्थ इंश्योरेंस का हिस्सा होंगे, जैसे कि कैटरेक्ट सर्जरी, नी रिप्लेसमेंट, कुछ नए प्रोसीजर जो वक्त के साथ आए हैं, स्टेम सेल, साथ ही में ओरल कैंसर का जो एक कीमो होता है उसको भी अब शामिल किया जा सकेगा। और जो लोग हजार्डस कंडीशन में काम करते हैं, यानी कोई कोई केमिकल की फैक्ट्री में काम करता है, तो फिर उन्हें उन्हें इंश्योरेंस नहीं मिलता था ये कहकर कि, कि वो ऐसे वर्क प्लेस में काम करते हैं जो कि ख़तरनाक है, लेकिन अब उन्हें भी शामिल करना होगा हेल्थ इंश्योरेंस कंपनियों को। तो यानी हम देख रहे हैं कि नए बीमारियां, नए ट्रीटमेंट और फिर वो लोग जो कि ख़तरनाक जगहों पर काम करते हैं, उनका वर्क प्लेस जो है वो ख़तरों से भरा रहता है, उनके लिए भी अब हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसीज़ को प्रोडक्ट लाना होगा। सातवां नियम जो बदला है इंश्योरेंस को लेकर वो है pre-existing disease की डेफिनेशन को बदला है रेगुलेटर ने, और मुझे लगता है ये एक बड़ा कदम है क्योंकि pre-existing disease वो ढाल रहती है जिसकी आड़ में इंश्योरेंस कंपनियां सबसे ज़्यादा क्लेम्स रिजेक्ट करती थी। तो जो पहले का डेफिनेशन था वो मैं बताती हूँ। पहले के डेफिनेशन में ये कहा गया था कि अगर जब कोई पॉलिसी होल्डर पॉलिसी खरीदता है और तीन महीने के अंदर कोई कॉम्प्लिकेशन या कोई दिक्कत आती है तो वो माना जाएगा कि pre-existing disease थी जो शायद उसे पता नहीं था, और इस वजह से कई क्लेम्स रिजेक्ट हो जाते थे, premium बढ़ जाता था। लेकिन अब इस पर रोक लगेगी क्योंकि साफ तौर पर अब IRDA कह रही है कि अगर तीन महीने में कोई सिम्टम या कोई बीमारी आ जाती है किसी को, अब किसी को डायबिटीज़ हो जाए या फिर किसी को कोई हार्ट इशू हो जाए जो उसे पहले कभी नहीं थी, और वही साबित कर दे कि उसने इसके लिए ना ट्रीटमेंट लिया है ना उसे कभी पहले से पता था, तो वो बिल्कुल इंश्योरेंस में ही अब cover होगा। तो pre-existing disease के डेफिनेशन को नैरो कर दिया है। अब आप जब लेंगे पॉलिसी और pre-existing disease के लिए वेटिंग पीरियड होगा, जो कि साफ तौर पर आपको पता होगा कि आ, ये 48 महीने तक का हो सकता है, 36 महीने तक का हो सकता है, ये हर कंपनी का अलग-अलग होता है। तो जो पुरानी बीमारियां उसको cover करने के लिए एक वेटिंग पीरियड होगा, उस वेटिंग पीरियड के बाद वो पुरानी बीमारियां भी cover होंगी। लेकिन पॉलिसी खरीदते ही कोई कॉम्प्लिकेशन ऐसी आ जाए जो आपको पहले से जिसकी कोई शिकायत नहीं थी, तो उसे कंपनी pre-existing disease के आड़ में रिजेक्ट अब नहीं कर पाएंगी, उसे cover करना होगा। एक्सक्लूजन इसी तरह से बीमारियों का जो होता है, हम इस बीमारी को cover नहीं करेंगे, इसकी एक प्रॉपर लिस्ट अब IRDA ने बना दी है कि इस तरह इन बीमारियों को, कुछ सत्रह बीमारियों के एक एक्सक्लूजन की लिस्ट है कि आप इन्हें नहीं cover कर सकते हैं अगर चाहें तो, लेकिन आप इसे इसी या तो आप इसकी वेटिंग पीरियड देंगे, आप इसे इतने सालों के बाद cover कीजिए, लेकिन एक्सक्लूजन की एक लिस्ट होगी अब कि ये एक्सक्लूजन कर सकती हैं कंपनियां, ये नहीं कि उनका जो मन का है आए वो कह दें ये तो जी एक्सक्लूडेड है। इसीलिए एक्सक्लूजन की एक लिस्ट और pre-existing disease की डेफिनेशन को नैरो करना मुझे लगता है ये कंज्यूमर के हाथों को मजबूत करेगा। और आठवां रूल ये भी कंज्यूमर के हाथ को मजबूत कर रहा है, क्योंकि अब कंपनियों को बताना होगा कि कौन से मेडिकल कॉस्ट को वो cover करेंगी, कौन से को नहीं, और किस पर वो डिडक्शन लगाएंगी। अभी अगर मान लीजिए कि आपका जो भी आपने sum assured लिया है उसमें आपने जो रूम जिसमें आप इलाज करवा रहे हैं उसका कॉस्ट ज़्यादा हो जाता है, जो शायद आपके इस पॉलिसी का हिस्सा नहीं है। तो कंपनियां एक डिडक्शन लगा देती थी और जिसके तहत आपके जितने भी खर्चे होते थे उसमें से वो कुछ पैसे आपको कम देगी। एक sub-limit इसे कहा जाता है। तो sub-limit को डिफाइन करें कंपनियां और बताएं कि वो किस पर डिडक्शन लेंगी, और कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जिस पर वो डिडक्शन नहीं ले सकती हैं, यानी वो उन खर्चों को उसे पूरा ही देना होगा। और डिडक्शन कब लेंगी, कितना लेंगी, खर्चा क्या देंगी क्या नहीं देंगी, इसकी एक प्रॉपर लिस्ट उन्हें अब कंज्यूमर्स के साथ शेयर करनी होगी। यानी साफ तौर पर अब IRDAI चाहता है कि इंश्योरेंस कंपनियां अपने प्रोडक्ट को एकदम ट्रांसपेरेंट बनाएं, सारी बातें बताएं। और इस और ये अभी तक क्या होता था कि सारी बातें बताएं ये तो उम्मीद की जाती थी, लेकिन ये नहीं बताया गया था कि कौन सी बात बतानी है कौन सी नहीं। पर अब इंश्योरेंस रेगुलेटर बाकायदा नियमों के जरिए बता रहा है कि आप बताएंगे कि आप कितना खर्चा देंगे कितना नहीं देंगे, आपको 30 दिन के अंदर क्लेम सेटल करना है, 8 साल तक अगर कोई पॉलिसी के साथ बना रहता है तो आप उसके क्लेम को रिजेक्ट नहीं करेंगे। तो 8 नियम इंश्योरेंस रेगुलेटर जो बदल रहा है इस कोशिश में कि कंज्यूमर जो है उसको ज़्यादा ट्रांसपेरेंट प्रोडक्ट मिले। और मुझे तो ये पेपर में काफ़ी अच्छे लग रहे हैं जो बदलावों की बात IRDAI कर रहा है, क्योंकि इन पर काफ़ी समय तक डिस्कशन होता रहा, पर अब रेगुलेटर कह रहा है कि इन्हें लागू कीजिए। और ये लागू तो तभी होंगी जब हेल्थ इंश्योरेंस कंपनियां इन्हें इसी तरह से लागू करें और आसान बनाए अपने हेल्थ इंश्योरेंस प्रोडक्ट को। उम्मीद करते हैं कि ऐसा ही हो, क्योंकि हेल्थ इंश्योरेंस की ज़रूरत हम सभी को रहती है। हॉस्पिटल के खर्चे बढ़ रहे हैं, बीमारियों से हम किस तरह से घिर रहे हैं, ऐसे में एक हेल्थ इंश्योरेंस होना अच्छी बात है। कोशिश यही है कि सरल बने, देखते हैं कितना सरल बनता है ये। तो मेरे kaamkibaat के वीडियोस अगर आपको अच्छे लगते हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। साथ ही में अगर आप ये वीडियो सत्य हिंदी के यूट्यूब चैनल पर देखते हैं तो सत्य हिंदी को भी सब्सक्राइब करें।